हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप मध्यकालीन इतिहास से मेन मेन पॉइंट देख रहे हो, जो कि आपकी 67वीं BPSC के लिए खास करके यह वीडियो बनाया जा रहा है। इससे पहले मैंने आपको बिहार के बारे में, बिहार बिहार एक परिचय, बिहार का इतिहास, फिर आपका जैसे महात्मा बुद्ध है, महावीर स्वामी है, मौर्य वंश है, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जैसे बिंदुसार हो गया, अशोक है हो गया, इन सब के बारे में काफ़ी अच्छे से बताया था। अगर आपने उसे अभी तक नहीं देखा है, ऊपर आई बटन में लिंक आएगा, आप उसे देख लीजिएगा। तीन क्लास इससे पहले अपलोड किया गया था। अशोक के शिलालेख के बारे में आपको पता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। शिलालेख से तो सवाल आना ही आना है, तो हर एक सवाल को ध्यान से आप देख लीजिएगा। आज के इस क्लास को आइए देखते हैं। सबसे पहले है कि बिहार में इस्लामिक सत्ता का प्रवेश के बारे में आपको जानना है। एक बात आप ध्यान देंगे, लास्ट क्लास में आपको बताया गया था कर्नाट वंश के बारे में, क्या आपको ध्यान है? तो देखिए, अगर ध्यान है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप मेरे साथ बनिए, 10 से 15 मिनट के आसपास आपको अच्छे से बहुत कुछ पता चलेगा। देखेंगे कर्नाट वंश, इस वंश के जो संस्थापक थे वो नान्यदेव थे। इसके बाद गंगदेव और फिर उनके पुत्र जो थे नरसिंह देव शासक बनते हैं। नरसिंह देव के ही समय में, ध्यान रखिएगा, नरसिंह यहाँ पे नाम लिखा जा रहा है, ध्यान रखिएगा, नरसिंह देव के समय में एक आक्रमणकारी थे। कौन? तो बख्तियार खिलजी। उन्होंने बिहार पर आक्रमण किया और नालंदा, विक्रमशिला जैसे महाविहार को उन्होंने नष्ट कर दिया था। किसने? बख्तियार खिलजी ने। और यहीं से इस्लामिक सत्ता का प्रवेश हो जाता है बिहार में। देखेंगे, बख्तियार खिलजी ने ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी से बारह सौ छह ईस्वी के मध्य बिहार व बंगाल पर आक्रमण कर विजित किया। अब यहाँ पे एक मेन पॉइंट है, वह कुतुबुद्दीन ऐबक का सैन्य कमांडर था। अगर पूछे बख्तियार खिलजी किसके कमांडर थे, कुतुबुद्दीन ऐबक, ध्यान रखना है। और बारह सौ छह ईस्वी में उसकी मृत्यु हो जाती है। अब नेक्स्ट है, बारह सौ पच्चीस ईस्वी में इल्तुतमिश ने बिहार पर आक्रमण किया। इल्तुतमिश ने बिहार पर आक्रमण कब किया? तो बारह सौ पच्चीस ईस्वी, ध्यान रखना है आपको। इल्तुतमिश ने मलिक जानी को बिहार में अपना पहला सूबेदार नियुक्त किया था। हर एक क्लास में, हर एक क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था, जहां भी पहला शब्द रहता है वो आपके एग्जाम के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो इल्तुतमिश ने मलिक जानी को बिहार में अपना पहला सूबेदार नियुक्त किया था, इस बात का ध्यान रखिएगा। आइए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। बिहार पर तुर्कों का वर्चस्व तेरह सौ चौबीस ईस्वी में गयासुद्दीन तुगलक के आक्रमण के बाद कायम होता है। तुर्क का यहाँ पर राज अच्छे से कब स्टार्ट होता है? तो गयासुद्दीन तुगलक के आक्रमण करने के बाद। तो उन्होंने आक्रमण कब किया था? तेरह सौ चौबीस ईस्वी में। बिहार के तिरहुत क्षेत्र का विलय मोहम्मद बिन तुगलक के काल में किया गया था। इसका नाम तुग-, तुगलकपुर रखा गया था। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिए अब वर्ष तेरह सौ अंठानवे और निन्यानवे के बारे में। तैमूर के आक्रमण ने दिल्ली सल्तनत को व्यापक क्षति पहुंचाई। इसके परिणाम स्वरूप बिहार में वर्चस्व के लिए जौनपुर और बंगाल के शासकों में प्रतिस्पर्धा शुरू हो गई थी। आइए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं।
चौदह सौ पंचानवे छियानवे ईस्वी के आसपास सिकंदर लोदी ने दरिया खां नोहानी को बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया। अब यहाँ पे आप देखेंगे सवाल क्या बनता है, सिकंदर लोदी ने किसे बिहार का पहला राज्यपाल नियुक्त किया था? तो दरिया खां नाम ध्यान रखेंगे। ईस्वी कब? चौदह सौ पंचानवे छियानवे ईस्वी के आसपास सिकंदर लोदी ने दरिया खां नोहानी को बिहार का पहला राज्यपाल नियुक्त किया था। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, 1526 ईस्वी में बाबर ने पानीपत के युद्ध में इब्राहिम लोदी को परास्त किया था। 1526 ईस्वी के बाबर जो ने जो युद्ध लड़ा था उन्होंने पानीपत के युद्ध में इब्राहिम लोदी को हरा दिया। इसके बाद दरिया खां के पुत्र बहार खां ने बिहार में स्वतंत्र रियासत की घोषणा कर दी। नेक्स्ट पॉइंट है, आप शेर शाह के बारे में समझेंगे। जन्म होता है उनका चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में। यहाँ पे दिया हुआ है एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, कुछ विद्वानों के अनुसार चौदह सौ छियासी ईस्वी में जन्म होता है, ठीक है। बचपन का नाम फरीद, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। बचपन का नाम शेर शाह का क्या है? फरीद है। पिता का नाम हसन खां, वो सासाराम के जागीरदार थे। शिक्षा कहाँ पर मिलती है? तो जौनपुर में मिलती है, ध्यान रखेंगे। आइए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। अब आगे है, बहार खां लोहानी ने फरीद को शेर खां की उपाधि दी, उपाधि दी थी। ध्यान रखेंगे, शेर खां की बस अभी उपाधि दी दिया जा रहा है। किसने दिया? तो बहार खां ने, ठीक है, बहार खां लोहानी ने। नेक्स्ट है मोहम्मद शाह, यानी कि बहार खां लोहानी के बारे में कि मृत्यु के पश्चात उसकी विधवा पत्नी, पत्नी का नाम दुदू बेगम है, उन्होंने शेर खां से विवाह कर लिया था। अब आते हैं पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में महमूद लोदी की तरफ से घाघरा युद्ध में भाग लिया गया। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में बंगाल के नुसरत शाह को पराजित कर हजरत ए आला की उपाधि धारण की। किसने? शेर शाह ने। ध्यान रखेंगे, जन्म हुआ था चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में, कुछ विद्वान के अनुसार चौदह सौ छियासी भी बताया जाता है। बचपन का नाम फरीद था, पिता हसन खां थे। बहार खां लोहानी ने फरीद को शेर खां की उपाधि दी थी, ध्यान रखेंगे। आइए अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। पंद्रह सौ तीस ईस्वी में लाड मलिका यानी कि चुनार के फौजदार ताज खां की विधवा से विवाह किया था। कब? पंद्रह सौ तीस में लाड मलिका यानी कि चुनार के जो फौजदार थे ताज खां, उनकी विधवा पत्नी से उन्होंने शादी कर लिया था। आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप जरूर ध्यान से देखिएगा, जहां भी जवाब नहीं पता हो आप याद करने की कोशिश करिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में हुए सूरजगढ़ के युद्ध में बंगाल के महमूद शाह को पराजित किया। अब सवाल आएगा कि बंगाल के महमूद शाह को पराजित कब किया गया था? तो पंद्रह सौ चौंतीस में। पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित कर शेर खां, अभी आपको देखा, आपने देखा था, तो शेर खां से उन्होंने शेर शाह की उपाधि धारण कर ली थी। सवाल पूछेगा किस युद्ध के बाद शेरशाह ने शेरशाह की उपाधि धारण की थी। तो पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी का जो ये चौसा का जो युद्ध हुआ था उसके बाद ही किया था, तो ध्यान रखिएगा। 1540 ईस्वी में कन्नौज, जिसका कि बिलग्राम नाम था, के युद्ध में हुमायूं को परास्त कर द्वितीय अफगान साम्राज्य और शूर वंश की स्थापना की थी। नेक्स्ट पॉइंट है 1543 ईस्वी में रायसीन विजय कर वहां के शासक पूरनमल को विश्वाग विश्वासघात से मार डाला और भीषण कत्लेआम कर, करवाया था, ठीक है, जो शेरशाह पर एक कलंक के रूप में देखा जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है 1544 ईस्वी। 1544 ईस्वी में मारवाड़ की विजय किया था उन्होंने। मारवाड़ को कब जीता? तो 1544 में। 1545 ईस्वी में कालिंजर अभियान में घायल होने के कारण उसकी मृत्यु हो जाती है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मृत्यु कब होती है, तो 1545 में कहाँ पर किस युद्ध के दौरान, तो काली कालिंजर जो का जो युद्ध हो रहा था उसी में घायल होने की वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, शेरशाह ने अपने साम्राज्य को सरकारों में विभाजित किया था। आरंभ में सैंतालीस सरकारें थी। बंगाल विजय के बाद उसे सोलह सरकारों में विभाजित किया। इस प्रकार कुल सरकारों की जो संख्या है टोटल कितना हो गया, तिरसठ हो गया। सैंतालीस था पहले, फिर उसको सोलह ऐड कर देता है तो आपका तिरसठ हो जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, सरकार। सरकार का प्रशासन सिकदार ए सिकदारन तथा मुंसिफ ए मुसीफान द्वारा चलाया जाता था। उसने भू राजस्व व्यवस्था हेतु रैयतवारी व्यवस्था की शुरुआत की थी। उसने चांदी का रुपया चलाया था। नेक्स्ट है अब्बास खां। अब्बास खां शेरवानी ने उसकी जीवनी लिखी है। अगर पूछे कि शेर शाह का जीवनी किसने लिखा है तो आपको ध्यान रखना है अब्बास खां शेरवानी ने, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है शेर शाह ने सासाराम यानी कि जो बिहार में है, बिहार में अपना मकबरा बनवाया था। यह एग्जाम में पूछता ही है बिहार के व्यू से, कहाँ पर मकबरा बनवाया था, तो शेर शाह ने अपना मकबरा सासाराम बिहार में बनवाया था। यह मकबरा एक कृत्रिम झील के मध्य अष्टकोणीय आकार में बल, लाल बलुआ पत्थरों से बना है। शेर शाह ने सासाराम में अपना मकबरा बनवाया। यह मकबरा एक कृत्रिम झील के मध्य में अष्टकोणीय आकार में लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है। उसके बाद उसका पुत्र, पुत्र का नाम है जलाल खां, इस्लाम शाह के नाम से शासक बना। जलाल खां नाम था मगर उसने अपना नाम इस्लाम शाह के रूप में बनाया और वे शासक बनते हैं। आइए पंद्रह सौ चौहत्तर पचहत्तर ईस्वी पे चलते हैं। पंद्रह सौ चौहत्तर पचहत्तर में बिहार पुनः मुगल साम्राज्य में शामिल हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, औरंगजेब ने अजीमुश्शान को बिहार का सूबेदार बनाया। उसने पटना का नाम अजीमाबाद कर दिया था। फर्रुख सियर का राज्याभिषेक कहाँ होता है? तो पटना में होता है। अगर पूछे फर्रुख सियर का राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ था तो पटना में हुआ था। फ्रेंड्स, काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट अपलोड किया जा चुका है, अगर उसे आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप ज़रूर देख लीजिएगा। इन सारे पॉइंट्स को अच्छे से, बहुत अच्छे तरीके से बताया जा चुका है, तो ज़रूर आप देख लीजिएगा। देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट।
1701 ईस्वी में औरंगजेब ने मुर्शिद कुली खां को बंगाल, बिहार, उड़ीसा का सूबेदार नियुक्त किया था। अगर सवाल पूछे, देखेंगे 1701 ईस्वी में किसने, औरंगजेब ने किसे, मुर्शिद कुली खां को बंगाल, बिहार, उड़ीसा का सूबेदार नियुक्त किया। उसने 1704 में, यानी 1701 के बाद 1704, तीन साल बाद बंगाल की राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित कर दिया था। नेक्स्ट पॉइंट है, गिरिया के युद्ध के बाद अलीवर्दी खां, जो 1740 से छप्पन ईस्वी तक नवाब रहे थे, नवाब बनते हैं। वह अंतिम शक्तिशाली नवाब था। ध्यान रखेंगे, करिया के युद्ध के बाद अलवर्दी, अलीवर्दी खां जो है वो बंगाल, मतलब बंगाल का वहाँ का नवाब बना और वह अंतिम शक्तिशाली नवाब थे। नेक्स्ट पॉइंट है, पंद्रह सौ, माफ कीजिएगा, सत्रह सौ छप्पन में सिराजुद्दौला यानी कि अलीवर्दी खां का जो नाती है, उन्होंने बंगाल का वो नवाब बनता है। सवाल पूछेगा, सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब कब बना? तो सत्रह सौ छप्पन आपको ध्यान रखना है। सवाल इन्हीं में से आता है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अगर आपने प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस सेट देखा होगा तो आपको पता होगा सवाल इन्हीं में से बन के आता है, इसीलिए एक भी पॉइंट को मिस मत करिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को, छप्पन के बाद सत्तावन पे चलते हैं, पलासी युद्ध के, पलासी के युद्ध में वह अंग्रेजों से हार गया। फिर अट्ठाईस जून सत्रह सौ सत्तावन को मीर जाफर जो है वो बंगाल का नवाब बना। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ क्लास आपको मध्यकालीन इतिहास से अच्छा लगा होगा। प्रैक्टिस सेट आप जरूर देख लीजिएगा। देखिए इसके बाद जो है आधुनिक इतिहास के बारे में आपको जानना है तो नेक्स्ट क्लास में आपको आधुनिक इतिहास के बारे में अच्छे से बताया जाएगा, ठीक है। जैसे बिहार में यूरोपीय कंपनी जो है उसका प्रवेश कब होता है, इस तरह से आपको जानना है बिहार के बारे में, बिहार स्पेशल में आपको जानना है अच्छे से। आशा करता हूँ क्लास अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स, वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। बने रहिएगा ABC ACADEMY के साथ। सड़सठवीं BPSC के लिए काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट अपलोड हो चुका है, अभी भी काफ़ी सारा मटेरियल आपके प्रोवाइड, आपके लिए प्रोवाइड करवाया जाएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स अपना प्यार देते रहिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स।